जैसे कि हमने पिछले वीडियो में log table को या log log table के थ्रू log की वैल्यू को सॉल्व करना सीखा था, इस वीडियो में हम देखेंगे कि antilog table की मदद से हम कैसे किसी वैल्यू को सॉल्व करेंगे, अगर हमारे पास कोई antilog फ़ंक्शन आ रखा होगा। तो देखिए बहुत आसान है, इसमें ज़्यादा अपने को टेंशन लेनी नहीं है, बहुत आसान है, बस आप देखिए देखते चलेगा क्या हो रहा है। देखो ये तो log से भी आसान है, तो इसमें करना क्या है देखो मैं आपको समझाता हूँ। जैसे आपको किसी भी नंबर का antilog निकालना है, देखिए ये आपके सामने antilog table है और आपको मान लीजिए किसी भी नंबर का antilog निकालना है। कैसे निकालना है, इसे मान लीजिए 2.1572। अब देखिए यहाँ पे सबसे पहले याद रखिएगा 2.1572 में आपको डेसिमल से पहले वाला जो नंबर है इसको फिलहाल के लिए अवॉइड कर देना है, आपको 0.1572 को देखना है। अब क्या होगा देखिए, सबसे पहले तो आपको क्या करना है, दो डिजिट पिक करनी है और उसको table में देखना है। मतलब आप फिलहाल के लिए टू को भूल जाएं, मतलब आप किसको याद रखें, 0.1572 को याद रखिए, ठीक है। तो इसमें वही पैटर्न चलेगा। पहले क्या करेंगे अपन, पहले अपन 0.15 को table में देखेंगे, फिर उसके सेवन नंबर पे देखेंगे उसको, फिर अपन उसको नोट कर लेंगे और फिर उसमें जो टू नंबर पे जो पोजीशन पे होगा उसको ऐड कर लेंगे। देखते हैं एक बार, करते हैं क्या हो रहा है। तो देखिए जैसे कि इसमें देखिए 0.15, 0.15, तो 0.15 पे पहुंच गए। इसके बाद आपको उतने सेवन पे, तो 0.15 के सेवन पे वैल्यू क्या है 1435, और फिर चलना है टू पे, टू पे कितना है वन। तो आपको क्या करना है 0.515 के सेवन पे क्या था 1435, और इसमें ऐड क्या कर देना है आपको वन, तो कितना हो जाएगा 1436। ओके, 0.15 की सेवन पोजीशन पे पहुंचे, वहां की वैल्यू को नोट कर दिया, उसके बाद मीन डिफरेंस को ऐड कर दिया, मतलब आंसर कितना आ गया 1436। यहां तक आप पहुंच गए। अब इसके बाद जो है वो सबसे इंपॉर्टेंट है। देखो डेसिमल से पहले जो नंबर रखा था, जिसको हमने पहले छोड़ रखा था, इस नंबर में अपने को वन ऐड कर देना है, ध्यान रखिएगा। log में अपन क्या करते थे याद करिए, सब्ट्रैक्ट करते थे वन से, या अपने को वन ऐड कर देना है पहली बात। और दूसरी बात, जो भी ये नंबर आएगा हमें यहां से उतने नंबर काउंट करके डेसिमल लगा देना है, लेफ्ट से करना है, राइट से नहीं करना है। जैसे कि यहां पे नंबर कितना है अपना थ्री, तो यहां तीन काउंट करो वन टू थ्री, तो यहां पर आ जाएगा आपका डेसिमल, तो ये आपका फाइनल आंसर आ जाएगा। ध्यान रखिएगा जो भी नंबर आएगा उतने लेटर उतने नंबर से आगे चल के फिर डेसिमल लगाना है, और लेफ्ट से काउंट कीजिएगा, राइट से काउंट नहीं करना है। बस ये आपका आंसर हो गया। वापस बता देता हूं, पहले आपको डेसिमल से पहले दो नंबर, फिर ये और फिर ये देखना तो आ ही गया था log में, और आगे वाले नंबर में वन ऐड करके लेफ्ट से उतने नंबर काउंट करके डेसिमल लगा देना, ठीक है। जैसे एक और एग्जांपल करते हैं 1.193।
थ्री। तो अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे? देखिए, पहले अपन क्या करेंगे? हाँ अपने पहले नंबर को छोड़ देना है 19 का थर्ड पोजीशन देखते हैं पॉइंट वन नाइन का थ्री पोजीशन देखते हैं। तो देखिए पॉइंट वन नाइन का था table पे, ये रहा। इसका अपन क्या, कौन सी पोजीशन देखेंगे? थ्री पोजीशन देखेंगे। थर्ड पोजीशन कौन सी होगी? ये री। दैट इज़ क्या था? 15 पॉइंट या 1560 1560 19 का थर्ड पोजीशन पे क्या था? 1560 और क्योंकि यहाँ कोई मीन डिफरेंस की वैल्यू नहीं थी तो उसको यहीं तक ही छोड़ देंगे। तो अपने पास क्या आया? 1560 यहाँ तक ठीक है? अब यहाँ पे आगे नंबर क्या था? वन। तो वन मतलब इसमें हम क्या ऐड कर देंगे? वन ऐड करके कितना हो जाएगा? टू। और दो नंबर के बाद यहाँ क्या लगा देंगे? डेसिमल। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? 15.60। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब ये एक क्वेश्चन होमवर्क के लिए कैसे करना आपको पता ही है। पहले डेसिमल के चार डिजिट से पहले इन दो को देखेंगे table पे, फिर इसको देखेंगे, फिर मेन डिफरेंस को इसको ऐड कर देंगे। और क्योंकि यहाँ पे तीन नंबर है तो इसमें क्या कर देंगे? थ्री प्लस वन फोर हो जाएगा। तो चार डेसिमल, चार डिजिट्स को छोड़कर डेसिमल लगा देंगे। I hope आपको ये टॉपिक समझ में आ गया होगा। अगर कुछ आपको इसमें डाउट होगा तो आप मेरे से पूछ लीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।